गुड मॉर्निंग इस्टुडेंट्स कैसे हो आप सब लोग उमीद करती हूँ आप सब लोग अच्छी होंगे तो आज की वीडियो में हम क्लास सिक्स्त में सब्जेक्ट साइंस में लेसन नमबर एट शरीर में गति के बारे में पढ़ेंगे ओके बच्चो तो हम लेसन पढ़ना स्टार्ट करते हैं तो शरीर में गति बिल्कुल शान्थ होकर बैठे तथा अपने शरीर में होने वाले गतियों का अनुबव कीजिए आप समय समय पर अपनी पल के तो जपकाते ही होंगे स्वांस लेते समय अपने शरीर में होने वाले गतियों का प्रे आप मुढ़ कर अपने मित्र को देखते हैं तब शरीर का कौन सा भाग गती करता है उप्यूक्त सभी उदारनों में आपके उसे स्थान पर रहते हुए भी आपके शरीर का कोई ना कोई भाग गती करता है हम कोई भी काम करते है थो हम चाये एक जगा पर ही क्यों ना बैठे हो आप उठकर अध्यापक के बाद जाते हैं कक्षा के बाद विध्याले के मैदान में जाते हैं तता विध्याले के बाद अपने घर जाते हैं तो इस स्तिती में आप एक स्थान से दूसरे स्थान तक वास्तों में क्या चल कर जाते हैं आप चल कर दोड़ कर या कूद कर एक स्थान पर जाते हैं आईए अपने मित्रों अध्यापकों और अभिभाव को से चर्चा करके सानी 8.1 बढ़ती हुई यह देखते हैं कि जनतु एक स्थान से दूसरी स्थान तक कैसे गमन करते हैं ठीक है तो गाई है गाई अपने पैरों से चलती है मनुश्य मनुश्य भी जनतु एक स्थान से दूसरी स्थान तक जानने के कुछ डंग है जनतु के एक स्थान से दूसरी स्थान तक जानने के कुछ डंग है जनतु के एक स्थान से दूसरी स्थान स्थान तक जाने के तरीके में इतनी अधिक विवित्ता क्यों है क्या कारण है कि अनेग जन्तु चलते हैं जब कि सांप रैक्ता और मचली तैरती है और हाँ बच्छो जब मैं पढ़ा रही हूं ना तो साथ साथ में तुम अपनी बुक भी निकाल लीजिए मतलब निकाल लिय वीडियो में तुम्हें साथ सात में देखोगे तुम्हें अच्छे समझा जाएगा बास समय बच्छो तुम लोग निकाल लिया करूं अगला टॉपिक है मानव शरीर और इनकी गतिया जन्तुओं की विविद गतियों पर ध्यान देने से पूर अपने शरीर की कुछ गतियों को ध्यान पूर्वक देखे क्या आपको विध्याले में शारीरिक व्यायाम करते समय आनन्द आता है विध्याले में शारीरिक व्याया को करने का प्रयास करें एक कालपनिक विकेट पर कालपनि गेंद फेकने का प्रयास कीजिए आप अपना हाथ किस प्रकार गुमाते हैं क्या आप इसे अपने कंदे से वरता कारूप से गुमाते हैं आप गेंद फैंकते तो कैसे करते हैं अपने हाथों को मुवमेंट कैसे करते अपने कंदे से व्रता कारूप से मतलब ऐसे राउंड में अपने हाथों को घुमाते हैं गैंत फेकते हैं तो क्या आपका कंदा भी कती करता है पीठ के बल लेट जाइए तथा अपने पैर को कुलहे के चारों और घुमाईए आपको बुजा को कहनी से उपर नीचे कीजिए इसी प्रकार पैरों को घुटने से मोड़िये अपने हाथों को अपने पार्षों में सीधा तानिये बुजा को मोरते हुए अंगूलियों से कंदे को छुईए आपने अपने हाथ का कौन सा भाग मोड़ा हाथों को सीधा तान कर निची की और जुखाने का प्रियास जबकि कुछ अन्य अंगों को केवल एक ही दिशा में घुमा सकते हैं हम अपने शरीर के कुछ बागों को घुमाने में असमर्थ क्यों रहते हैं अब देखो कुछ तो ऐसे हैं आपने हातों के अंगूलियों को अराम से हर जगा पे घुमा सकते हैं पर तो कुछ बाग ऐसे हैं थोड़ा सा मुमेंट करते ही नहीं है अब जैसे गर्दन है गर्दन पूर्ण सा मुड़ सकती है कि हमारी नहीं गर्दन राइट और लेफ्ट इतना ही देख तो अराम से अंग कर अल यहांसे चले कि फिर आशा उपर बीु चलिकें इसका भी मुवंच तर्फ भींड़ है पूरा पीट थोड़ा बहुती है ठीक है और सिर है कोहनी है भुजा है यह सब क्या है अब भुजा को देखेंगे तो बुजा क्या हो जाएगे पूरी हमारे ना एक दूंप पूरा वृत्ताकार गेरा बना लेगे जब उसको घुमाएंगे तो ठीक है अब हम करते हैं किर्या कलाप एक पैमाने को अपने हाथ परचित्र आठ पॉइंट एक यह जैसे कर रहा है ना दर्शाइ स्थिति में रखिये जिससे आपकी कौनी पैमानी के मध्य में रहे अपनी मित्र से पैमानी तता हाथ को एक साथ बांधनी के लिए कहिए अब अपनी कौनी को मोर पाते हो गया नहीं मोर पाते हैं ना थीक है बच्चा तो हमारा अगला पेश लेते हैं अभी क्या अपने ध्यान दिया है कि हम शरीर के विबिन भागो को उसी स्थान से मोर अथ्वा कुमा सकते हैं जहां से दो हिस्से एक दूसरे से चुड़े हो अब देखो अ बचल जॉइंट है ना तभी सभास ही सब्सक्राइट हैं यहां से हो उदारन के लिए कोहनी नाम बता सकते है इन इसतानु को क्या कहते हैं संदि कहते हैं जहां से कोई दो भागति बागति हो उन भागों को क्या कहते हैं उन इस्थानों को क्या कहते हैं संधी कहते हैं यदि हमारे शेरीर में कोई संधी नहीं होती तो हमारे विचार में क्या हमारे लिए किसी भी प्रकार की गति करना संभव है अगर हमारे शेरीर में कोई संधी नहीं होती तो क्या हम किसी भी प्रकार क कोई गति कर पाते क्या नहीं कर पाते वास्तो में इन संधियों को कौन से वस्तु परस पर बांदती है अपनी उंगोली की कि आपको ऐसा अनुबह हुआ कि मतलब अपनी ने किसी कठोर वस्तु को दबा रही है ये कठोर सरंचना अस्थिया है अब देखो हम अपने हाथ से अगर मान लो तुम अपने दूसरे हाथ को दबाते तूम ऐसे देख तो कि यहाँ पे कुछ है ओना ऐसे कठोर अए इतनी सारी अस्तियों को नहीं मोडा जा सकता तब हम अपनी कौहनी को कैसे मोर सकते हैं हाथ के उपरी सीरे से कलाई तक एक लंबी अस्ती नहीं होती, बीच में जॉइंट होता है न, इसी प्रकार अस्ती नहीं होती, वास्तों में अनेक अस्तियां कौनी तक जुड़ी रहती है, बहुत सारी अस्तियां होती है, जो कौनी तक क्या होती है, जुड़ी रहती है, कौन प्रकार के लिए और अनेक प्रकार की संदिया'm होती है अब बहुत सारी संदिया होती इसके बारे मेंनों र bets आपा मोड हो उसके लीजी और उसको एक है लि Kayla के जैसे गोल चीलेंडर के जैसे मोडी है साई प्लास्टिक की एक पुराणी गेंद म एक छेद करके प्लास्टिक की एक पुरानी जाद करके कि निश्षेपड में उसमें यह तो के डाल पइसे सबख्सक्राइब करके बैंद को एक कटोरी में रख कर रख चारों और घुमाने का प्रयास केजिए आप गेंद करी में स्वतनतरूप से घूमती है क्या कागज का बेलन भी घूमता है अब देखो कटोरी तो स्वतनतरूप से घूमती है तो क्या कागज का बेलन भी घूमता है क्या बताओ वई आप कल्पना कीजिए कि कागज का बेलन आपका हाथ है तथा गेंद इसका एक हिस्सा है इसका एक सिर होता है इस प्रकार की संधी सभी दिशाओं में गति प्रदान करती हैं क्या आप इन अस्तियों में उप्रोक्त प्रकार की संधी का कोई अन्य उधारन खोज सकते हैं, इस अनुभात के प्रारंब में शरीर के विभीन भागों को हमारे द्वारा दे गे गतियों का समारण कीजिए, अप यह देखो, जब हमारे यह कंधा होता है, अपना पूरा हाथ को मुवमिंट करते हैं उपर से, तो जो हमारा कंधा होता है, कंधे के तरफ इस गेंद की तर। ठीके न, गेंद की तर और यह किया होगए, अगली संधी के बारे में बात करते है, अगली संधी न दुरागर संधी, गर्दन तथा सिर्ड को जोडने वाली दुरागर संदी है गर्दन और सिर्ड को जोडने वाली संदी कौन सी है दुरागर संदी है इसके द्वारा सिर्ड को आगे पीछे या दाएं भाई गुमा सकते हैं देखो गर्दन और सिर्ड को जोडने वाली संदी का नाम क्या है दु हाथ को पूर्टते वरताकार रूप में घुमा सकते है दुराग्रे संदी में बेलना कार अस्ती एक छले में घुमती अब इसमें देखो इसमें और उसमें क्या डिफरेंस है दुराग्रे संदी और कंदुखली का संदी में इसके अंतर का जो अंग इससे जोड़ा हुआ था गेन से वो क्या कर रहा था पूरा वरताकार दिशा में गूम रहा था पर इस कंडिशन में दुराग्र संदी में हमारा जो गर्दन है वो पूरी तरह से वरताकार नहीं गूमता है सिर्फ दाएं भाय गूमता या उपर नीच जिसमें हाँ ठीक है हाथ को पूर्ण वर्ता कर गुमा सकते हैं दुरागर संदी में बेलना कार संदी एक छले में गुमती है ये दखो ये क्या है एक छले जासे और इसके अंदर ये गुमती है बात समझ आगे ये हमार उगया उपर मस्तिक शोड गर्दन का जो हिस्सा है वहा दर्वाजे को आगे और पिछे की और खुलने देता है अब देखो इसके अंदर हम देखते हैं क्या करता है दर्वाजे को आगे पिछे खुलने देता है ना यही तो करता है दर्वाजा ठीक है ना अब किर्या के लाब देखते हैं आई ये कबजे की गती के प्रकार को देखे जैसा कि चित्र 8.5 में दिखाया गया है चित्र के अनुसार गत्र आथवा कागस के बेलन के मध्य में छेद करके एक छोटी पैंसिल लगाई इसके अंदर मद्धी च्छेद करके एक चोटी क्या लगानी है पैंसिल लगानी है लगाली एक पैंसिल लगानी है ठीक है ना गत्य का एक और टुकडा लेकर इसको इस प्रकार मोड़िये कि यह आधा बेलन बन जाए जिस पर दूसरे बेलन को सरल्दा से घुमाया जा सके इसके अंदर जो हमने गत्ता और उसके अंदर जो पैंसिल डाली थी छेद करके वह वाला इसके अंदर रख देंगी ठीक है यह आधा बेलन बन जाए जिस पर दूसरे बेलन को सरल्दा से घुमाया जा सके आधे बेलन पर रखा पूर बेलन कबजे की कबजे की बांती अब क्या बन जाएगी ऐसे सिदर उदर घूम जाएगी अराम से कबजे की तरह और पैंसिल लगे बेलन को चलाने का प्रयास कीजिए क्या इस प्रकार गत्ती करता है यह किस प्रकार गत्ती करता है यह आपके द्वारा बनाएगे कंदु खली का संदी की गत्ती से किस प्रकार ब कबजी की तरह कि यह देखो जो कुछ हमने हमने बनाए था वह हिंज से भिन है इससे यह पता चलता है कि हिंज एक दिशा में गती होने देता है कौनी में हिंज संदी होती है जिससे केवल आगे या पीछे एक ही दिशा में गती हो सकती है क्या आप ऐसे संदी के कुछ और उधारन सो सकते हैं अब हम बात करते हैं अगली संदी के बारे में अचल संदी है हमारे सिर की अस्तियों के बीच की कुछ संदिया उन संदियों से बिन है जिनकी चर्चा हमने अब तक की है यह संदिया इन संदियों पर हिल नहीं सकती एसी संदियों को क्या कैते हैं अचल संदी के देखे हैं अचल संदी मतलब वह संदी जिसके अंतरगत हमारी अस्ति हिल नहीं सकती, जिसके अंतरगत हमारी कोई अस्ति हिल नहीं सकती, ऐसे संदी क्या कहलाती, अचल संदी कहलाती, जब आप अपना मूँ खोलते हैं तो आप अपने निचले जबडे को सिर से दूर ले जाते, आप ओपर वाले मुझसे नीचेहा जाएगा। अबने उपरी जब्ड़े को हिलाने का प्रयास कीजिए Acho इसको कते आघगी सबाइगा है। जो कपाल होता है जो उपर जो सर सीर होता ना सिर वो कपाल के अंदर होता ठीक है ना तो उसके मद्दि जो संधी होती उसको क्या कहते है अचल संधी हमने केवल कुछ संधियों की ही चर्चा की जो हमारी अस्तियों को एक दूसरे से जोरती है हमारे शेरी के विभिन भागो को विभिन आकर्तियां कौन प्रदान करता है यदि आप एक गुडिया बनाना चाहते हैं तो आप पहले क्या बनाएंगे संबवत है गुडिया को एक आकर्ति प्रदान करने के लिए आप एक धांचा तयार करेंगे सिंपल सी बाते गुडिया बनाने तो गुडिया के जैसे एक तयार करना पड़ेगा आप ऐसा नहीं करेंगे हमारे शरीर के सभी अस्तियां ठीक इसी प्रकार शरीर को एक सुन्दर आकरती प्रदान करने के लिए धांचे का निर्मान करती इस धांचे को क्या कहते हैं कंकाल कहते हैं हमारे जो शरीर जो सुन्दर आकरती है वो किस कारण है इसके लिए हमें एक धांचा तयार करना पड़ता है फिरना इस धांचे को क्या कहते है कंकाल कहते हैं जैसे तुम लोगोंने लड़किया है जैसे गुडियों से खेलती है तो उन्होंने देखा होगे कि जो गुडिया होती है उनके हाथ पैर निकल सकते वैसे हमारे अंदर भी ऐसे हाथ और पैरों के जॉइंट्स होते है और ये क्या होती है उनको क्या कहते है जो धांचा होता है हमारे शेरी का उसको क्या कहते है कंकाल कहते है अब ये देखो ये हमारे शेरी का धांचा कुछ ऐसा दिखता है ये देखो ऐसा दिखते हैं सबका एक जैसा ही दिखता है हम कैसे जानते हैं कि यह कंकाल मानव के आकरती है हम शरीर की विबिन अस्तियों की आकरती के विशह में किस प्रकार जान सकते हैं शरीर के कुछ अंगों में मौझूद अस्तियों और उनकी संख्या था आकर्थी के बारे में हमें तब पता चलता है जब हम उनका अनुबाव करते हैं X-ray चित्र से हमें शरीर की सभी अकर्थीयों की अकर्थी का क्या लगता है पता चलता है X-ray से हमें जो X-ray करवाते हैं कभी देखा होगा आपने कभी किसी बड़े का X-ray देखा होगा तो उसमें अस्तियां ऐसे जोईंट हमें अराम से दिख सकता है क्या कभी आपका अथ्वआपके परिवार के किसी सद्शेक एक्स-ray हुआ है कई बार चोट लगने पर चिक्किसक एक्सरे करवाते हैं जिससे उन्हें अस्थियों को हुई संभावी छती के विशे में जानकारी प्राप्त होती है एकसरे चित्र में हमें शरीर की अस्थियों की आकर्ति की पता चलता है उसी प्रका औरुभाव करे और एकसरे चित्र से तुल्ला कर अपने भाग में अस्थियों की संख्या ग्यात किजिए अपने उंगूलियों को मोड़े, क्या आप उन्हें परते एक संधी स्थल पर मोड़ सकते हैं, अपनी मध्यमा, आपकी मध्यमा में कितनी अस्थिया हैं, अपनी तेली के पिछले भाग का इस पर्ष करके, अनुबोगी जहातों को इस पर्ष करके देखें कि आपके हाथ में क ये अनेक चोटी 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 इस से कारपल कोते हैं तो का होतीत होती बता हुम अपने हाथ का मोमिटि नहीं कर सकत हैрий यह सीधय को बिल्कुल सीधा रहता फिर तो यह जो मिलके बने इन अस्थियों को क्या मूलता है कारपल ठीक है न मुच्छों अब हम बात करते हैं कि रियकलाब इसे कुछ समय के लिए रोके रहिए अपने वक्ष और पीठ को हलके से दबाकर अपनी अस्थियों का अनुभाव कीजिए जब आपना बहुत सारी सांस एक साथ अंदर लेते हो न तो आप देखोगे कि आपकी जो चेस्ट होती है जो आपका सीना होता है वह फूल जाता है वह फूल जाता है तो हम लोग देखेंगे जो हमारी जो अस्थिया है ना उसको अनुभाव कर सकते हैं जब वह सीना फूल ता है तो हम अपनी अस्थियों को क्या कर सकते हैं अनुभाव कर सकते हैं जितनी पसलियों को आप गिन सकते हैं गिन लीजी अब ऐसा है कि कोई जो पतल करोगे तुम हाथ लगाओगे जब गैरी सांस भरोगे तो तुम्हें ऐसी कुछ अस्तियां मूड़ी भी दिखेगी यह वक्ष की अस्तियां एवा मेरू दंड से चूड़कर एक बक्षी की सरंचना बनाती कैसी बक्षे जैसी सरंचना है ना इस शंकूर रूपी बक्षे को क् क्या पिरा होगे जैसे एक्सुल में क्या बोलते हैं वक्ष के दोनों तरफ 12 बारा पिसली किस नहीं होती है हमारे शेरी के कुछ Mehta इन में क्या रहते हैं सुरक्षित रहते हैं अपने कुछ मित्रों को बिना गुटने मोडे जुक कर अपने पाओं की अंगूलियां छुने को कहिए क्या यह चिकनी सम्तल और अखंड है अपनी अंगूलियों को अपने मित्र के गर्दन से आरम करके अपनी पीठ पर निचे की और लाइए आपके द्वारा अनुभाव किएगे जो सरंचना है वो क्या कहलाते है मिरुदन जो आपके जो पीठ के पीछे की तरफ जो होती है जो अड़ी होती है उसको क्या बोलते है मिरुदन ऐसी अनुभाव करोगे अगर तुम हाथ पीठ पर पीछे की तरफ तो तुम ऐसी अड़ी को अनुभाव करोगे ठीक है न इसको क्या बोलेंगे मिरुदन यह अनिक छोटी छोटी अस्तियों से बनी होती है जिसे कशेरुका कहते है यह क्या यह देखो यह जो मिरुदन है बहुत सारी छोटी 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 अस्तियो क्या बोलेंगे कशे रुका थीक है मेरु दंड ते तिसकशे रुकाओं का बना हम Makeru-दं यह धो एक ही अस्ति का बना होता है तो आप अपने मित्र इस प्रकार नीचे जुख सकता है अगर माल लो मेरुदंड क्या है अगर एक यस्ति का बना होता तो बताओ हम नीचे जुख सकते थे क्या नहीं क्योंकि यह बहुत सारी यस्तियों का मिलके बनावा इसलिए हम क्या मुव्मेंट कर सकते हैं अगर एक यस्ति का बना होता अपने मित्र को खड़े होकर अपने हाथों से किसी दिवार को धक्का लगाने को कहिए उससे कहिए कि मेरु दन अपने हाथ से दिवार पर धक्का लगाने का प्रयास करें मतलब ऐसे अपने हाथों से दिवार के उपर धक्का लगाने का प्रयास किए आपको अपने कनधि विब्ड भी अस्थिया दीखे की जब है ना कोई धक्काव लगाते हो नीची की दीवार के पर धक्का लगाते हो adopt हो ना तो यह क्या ओते कंदिक मुर्वी मात्ती है। आठ चित्र 8.13 को ध्यान पुरग देखिए यह सरंचना शोणी अस्तिया है यह बॉक्स के समान एक ऐसी सरंचना है जो आपके अमाशय के नीचे पाए जानने वाले विभिन अंगो की क्या करती है रक्षा करती है यह कुले वाला वह हिस्सा है जिसके सारे आप बैठते हैं खोपड़ी अनेक अस्थियों के एक दूसरे से जुड़ने से बनिये यह हमारे शरीर के अति महतुपूर अंग मस्तिक्ष को परिशुद करके हमारी क्या करती है सुरक्षा करती है इस खोपड़ी के अंदर क्या होता हमारे मस्तिक्ष क्या होता है बंद होता है जिससे हमारे मक्स्तिष के क्या होती है, हमने अपने कंकाल की, बहुत सी अस्तियां तथा संधियों के बारे में चर्चा की है, कंकाल की कुछ अतरिक्त अंग भी है, जो हड्डियां जितनी कठोर नहीं होती और जिनने मोड़ा जा सकता है, मतलब कुछ अडिया ऐसी भी है नेक्श्ट वीडियो में हम यहां से स्टार्ट करेंगे और लेसन कंप्लीट पड़ेंगे ऊके बच्चो आज के लिए इतना ही थैंक्यू सो मटच